नवस्कार प्रतिपक्ष समवाद देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ भावना शुकला रुख करते हैं दिन भर की कुछ बड़ी खबरों की तरह समवती आमावस्य के चलते हरिद्वार में उमड़ा जन सेलाप भारी भीड की वज़ा से हरकी पैड़ी पर पैर रटने की जगा भी नहीं मिली बक्तों को इस बार सुमवती आमावस्या आज अप्रेल को है इसके चलते वीकेंड पर धर्म नर्वी हरिद्वार में शनिवार से ही देश के कई राज्यों की भीड उम्डी हुई है वही आज रविवार को भी सुबा से ही भीड में लगातार बेताहाशा वृद्धी होती जा रही है हालत यह है कि हरकी पैडी के ब्रह्म कुंड से लेकर गंगा के विबन घाटों पर भारी भीड ने आस्था की डुपके लगाई वही बड़ी संख्या में परियटकों के यहां पहुशने से वहानों का भी भारी दबाव हो गया है हाईवे पर सुबह से ही जाम की स्थिती बनी हुई है यहां होटल, आश्रम और धर्मशाला सब कुछ पूरी तरह से पैक हो चुकी है सुमवती आमावस्य को लेकर जिला प्रशासन ने 39 जोन और 49 सेक्टर में बाढ़ कर सुमवती आमावस्य को संपन कराने का पूरा प्लान तयार किया है कॉंगरेस के दिगश नेता दिनेश अगरवाल के पार्टे चोड़ने पर शायराना अंदाज में बोले हरीश रावत कहा कुछ तो मजबूरयां रही होगी यूहीं हर कोई बेवफा नहीं होता दिनेश के पार्टी छोड़ने पर कॉंग्रेस ने उन्हें निश्कासित कर दिया है छे साल के लिए और आज उन्होंने भाजपा की सबस्ता भी ले लिए कुछ तो मजबूरिया रही होंगी यूँ ही कोई बेवफा नहीं होता पूर्व मुखी मंत्री और पूर्व केंद्री मंत्री हरीश रावत ने ये बात कही उनकी सरकार में मंत्री रहे वरिष्ट कॉंग्रेसी नेता दिनेश अगरवाल के पार्टी छोड़ने पर उनका कहना है कि कारण तलाशने होंगे कि साथ बार विधाया का टिकेट माने मेयर का टिकेट पाने और मंत्री जैसा महत पूर्व पद निभाने वाले ने पार्टी क्यों छोड़ दी जिसका आपने शेतर में पूरा आधिपत्य रहा हो मजबूत स्थिती में जो रहे हूं ऐसे लोगों को पीछे नहीं हटना चाहिए और भाशपा में तो कत्ता ही नहीं जाना चाहिए उत्राखंड कॉंग्रेस के अनुशासन समीती ने पूर्व मंत्री एवं और नगर निगम पार्षत राजेश परमार को पार्टी विरोधी गतिविदियों के चलते ततकाल प्रभाव से पार्टी की प्रात्मिक्ता सदस्य से छे साल के लिए निश्कासित भी कर दिया है जिसकी तयार है भी अब राजवितिक पार्टी विद्वारा सुपर स्पीट से की जा रही है भाजपा के बाद अब कॉंग्रेस ने भी अपने प्रिचार प्रसार के प्रक्रिया में तेजी कर दी है और इसके चलते भाजपा पर तंज भी कसा जा रहा है कॉंग्रेस प्रदीप तंटा के पक्ष में घर घर जाकर मद्दान करने की अपील गी इस अफसर पर कॉंग्रेस कारेकरताओं ने कहा कि भाश्पा सरकार ने अपने 10 साल की कारेकाल में सेना में अग्मीवीर योजना चलाकर युवाओं के भविश्र के साथ खिलवार किया है देश भर में युवा भाश्पा की नीतियों से तंग आ चुके हैं प्रश्चाचार समाप्त करने का वादा करने वाली भाश्पा सरकार भ्रिश्चाचारियों को बचाने का काम कर रही है काला धन वापस लाने के नाम पर सत्ता में बैठी भाश्पा सरकार देश को लुटेर्य को सौपन बड़ा फैसला है बड़िनात धाम में मास्टर प्लान के कारे फिर से शुरू हो गए हैं धाम में पुनर निर्मान कारें के लिए सौ से अधिक मजदूर महा पहुंच चुके हैं साथ ही अन्य मजदूर भी लगातार पहुंच रहे हैं कडाकी की ठंड और बर्वारी के चलते दिसंबर माह में बड़िनात धाम में मास्टर प्लान का कारे रोक दिया गया था अब मौसम दीरे-दीरे अनुकूल हो रहा है जिसके चलते प्रशाथासनने मास्टर प्लान के कारे को फिर से शुरू करने के आधेश दिये हैं धाम में द्वित्य चरंग के तहथ होने वाले कारे को लेकर धोस्ती करण कारे शुरू कर दिये गए हैं वहीं दूसरे चर्ण की बात करें तो दूसरे चर्ण में मंदिर परिसर का सौंदेर करन आधी कारे शुरूर किये जाने की संभावना है आज की ख़बर में फिला इतना ही लेकिन ऐसे ही तमाग ख़बरों के लिए आप देखते रहें प्रतिपक्ष संभाव